नमस्ते प्यारे बच्चों, आशा करते हैं आप सभी स्वस्थ और खुश होंगे और अपनी पढ़ाई भी अच्छे से कर रहे होंगे। आज मैं आपको करा रही हूँ आपकी हिंदी की वर्कशीट नंबर 129। यह आपकी जो पाठ पाठ्य पुस्तक रिमझिम है उसके पाठ सूरज जल्दी आना जी से ली गई है। तो ये वर्कशीट शुरू करने से पहले आप आपकी क्लास लिखेंगे, अपना सेक्शन लिखेंगे ए बी सी डी, आपका नाम लिखेंगे, आपकी टीचर का नाम लिखेंगे और डेट लिखेंगे जो कि है 9 दिसंबर 2021। और फिर हम इस वर्कशीट को शुरू करेंगे। तो चलिए शुरू कर देते हैं आपकी ये वर्कशीट। बच्चों, आज हम एक कविता सूरज जल्दी आना जी के साथ दिन की शुरुआत करते हैं। तो हमारे दिन की शुरुआत तो वैसे भी सूरज जी के साथ ही होती है ना, जब सूरज उगता है तभी हमें दिन का पता चलता है और जब सूरज ढल जाता है तो रात हो जाती है। तो आज हम वर्कशीट की शुरुआत भी इसी पोएम के साथ करेंगे। बच्चों, सूरज हमेशा पूर्व दिशा दिशा से निकलता है और पश्चिम दिशा दिशा में डूबता है। क्या आपने कभी सोचा कि यदि किसी दिन सूरज ना निकले तो क्या होगा? तो चलिए आज हम सूरज का निकलना तो चलिए आज हम सूरज का निकलना क्यों ज़रूरी है यह जानने के लिए अपनी हिंदी की किताब रिमझिम से एक कविता सूरज जल्दी आना जी पढ़ते हैं। देखिए, यहाँ आप कहते हैं ना कि सूरज पूर्व से निकलता है और पश्चिम में ढलता है, तो ये सच है। कभी भी सूरज उल्टा नहीं निकलता और ना ही उल्टा ढलता है। पर अगर ऐसा हो कि किसी दिन सूरज ही ना उगे तो हमें क्या, कैसे रहेंगे हम? ऐसा नहीं कि जैसे सर्दियों में कई बार सूरज दिखाई नहीं देता, ऐसा नहीं। अगर सूरज उगे ही नहीं तो पूरे दिन क्या बना रहेगा? पूरे दिन अंधेरा बना रहेगा, हम, हमें सूरज की रोशनी नहीं मिलेगी, हमें ठंड लगती रहेगी, है ना। तो आज हम जानने की कोशिश करते हैं कि सूरज हमारे लिए क्यों ज़रूरी है। यदि कई दिनों तक सूरज नहीं निकले तो नीचे दी गई चीज़ें लगभग कितने समय में सूखेंगी? खाली स्थान पर लिखकर बताइए। आप संकेत शब्दों का प्रयोग भी कर सकते हैं। अगर सूरज निकलता है तो जो भी हम सुखाते हैं वो बहुत जल्दी सूख जाता है, लेकिन अगर सूरज ही ना निकले तो जो चीज़ें हैं वो कितनी देर में सूखती हैं ना। गर्मियों में हम कपड़े सुखाते हैं तो इतनी जल्दी सूख जाते हैं और सर्दियों में वो कपड़े कितने दिन लगा देते हैं ना, पूरा पूरा दिन, दो दो दिन भी लगा देते हैं। तो देखिए गीली चीज़ें क्या है, कमीज़। कमीज़ को सूखने में कितने दिन लग सकते हैं? एक दिन लग सकता है ना, या तीन चार घंटे भी लग सकते हैं। फिर हमारा बस्ता, बैग क्योंकि मोटा होता है उसको सूखने में कितने दिन लगेंगे? उसको सूखने में दो, एक दो दिन भी लग सकते हैं। और जूते, जूते तो और भी मोटे होते हैं, उन्हें सूखने में कितना दिन लग सकता है? उन्हें सूखने में दो तीन दिन भी लग सकते हैं। तो कमीज़ कितने देर में सूख सकती है? तीन चार घंटे में, तीन चार घंटे। बस्ता एक दो दिन, एक दो दिन। और जूते सूखने में दो तीन दिन भी लग सकते हैं। ठीक है, तो आप ये लिख सकते हैं। हमारी कमीज़ तीन चार घंटे में सूख सकती है, बस्ता हमारा दो तीन दिन में, और हमारे जूते जूते जो हैं वो दो तीन दिन में सूख पाएंगे, और बस्ता हमारा एक दो दिन में सूख सकता है। आगे देखते हैं बच्चों, आसमान में दिखने वाली चीज़ों के नाम लिखिए और उनके चित्र बनाकर उनमें सुंदर रंग भरिए। आगे देखें क्या है, जैसे यहाँ पर सबसे पहले लिखा है सूरज, तो हम यहाँ पर लिख सकते हैं चांद। ठीक है, तो आप चांद की फोटो बना सकते हैं।
ठीक है? सुंदर सी बना लीजिएगा, मेरी ड्राइंग इतनी अच्छी नहीं है। और हम लिख सकते हैं सितारे। सितारों की भी एक सुंदर सी फ़ोटो बना लीजिएगा आप लोग और उनके नाम लिख दीजिएगा। तो आसमान में हमें बादल भी दिखाई देते हैं, आप बादलों के भी चित्र बना सकते हैं, ऐसा कुछ नहीं है। आप बादल का चित्र बना लीजिए इस, इस, इस तरीके से और इसका नाम लिख लीजिएगा बादल। और ऐसे नहीं बनाइएगा कि तितली और पंख और चिड़िया बना दे, क्योंकि वो आसमान में नहीं दिखते हैं, ठीक है? वो उड़ते हैं इसलिए हमें ऊपर दिखाई देते हैं, ठीक है? तो अभिभावकों, आपके लिए एक सजेशन है कि आप बच्चों को बताएँ कि सूरज का क्या महत्व है, सूरज क्यों निकलना चाहिए, उसके निकलने से क्या क्या फ़ायदे होते हैं, ये सारी चीज़ें। तो उम्मीद है आपके लिए वर्कशीट यूज़फुल रही होगी। अगर आपके लिए यूज़फुल रही तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।